आज मैं आपके लिए बहुत अच्छे किचन और के कुछ टिप्स एंड tricks लेकर आई हूँ फ्रेंड्स, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो आपको पता चलेगा मैं कौन-कौन से टिप्स एंड tricks आपके लिए लेकर आई हूँ जो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं फ्रेंड्स, कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, हेल्प करेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम देख लेते हैं गैस स्टोव को क्लीन करने का। तो गैस स्टोव को क्लीन करने का हमको बहुत ज़्यादा मतलब सोडा या सर्फ ये सब चीज़ यूज़ करने का ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। हमने सिर्फ टैल्कम पाउडर जो होता है, जो एक्सपायर्ड हो जाता है, जिसका यूज़ नहीं होता है, उससे सिर्फ हम अपने गैस को बहुत ही अच्छा चमका सकते हैं। और आप बिलीव नहीं करोगे, बहुत अच्छा गैस में शाइन भी आता है और उसके बाद उसमें जो ऑयलीनेस, जो चिपचिपापन रहता है, वो भी ख़त्म हो जाता है। तो फ्रेंड्स, मैंने पाउडर को पूरा स्प्रे कर लिया है, सॉरी पूरा मैंने पाउडर को गैस स्टोव पे डाल दिया है। उसके बाद आप कोई भी सूखा कपड़ा ले लीजिए या फिर आप टिश्यू पेपर ले लीजिए और उसको पूरा उससे रब कर दीजिए, गैस स्टोव को रब कर दीजिए, ठीक है। एक एक चीज़ सब हटा दीजिए और रब कर दीजिए। और ये बर्नर को क्लीन करने का वीडियो मैं कभी बाद में शेयर करूँगी फ्रेंड्स। बहुत अच्छे इसके भी टिप्स एंड tricks हैं जो बहुत अच्छे से क्लीन हो जाते हैं, ठीक है। तो बस इसे फ्रेंड्स मैं अच्छे से क्लीन कर लूँगी और फिर उसके बाद जब अच्छे से रब कर लेंगे ना, फिर हम कोई भी एक अच्छा सा गीला सा कपड़ा ले लेंगे, उसे निचोड़ लेंगे और उसके बाद हम अपने गैस स्टोव को क्लीन करेंगे। और फ्रेंड्स, मेरा तो ये स्टील वाला है, अगर आपका ग्लास वाला है ना तो उसमें तो इतना अच्छा शाइन आता है ना, आपका वो हमेशा नए की तरह लगेगा अगर आप इस तरीके से क्लीन करेंगे तो। उसके बाद देखिएगा रिज़ल्ट आप खुद ही फ्रेंड्स, कितना अच्छा हमारा गैस स्टोव क्लीन हुआ है। तो इसमें फ्रेंड्स आपको सोडा या विम बार या विम जेल किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, इनो वगैरह की, सिर्फ टैल्कम पाउडर से ही आपका बहुत अच्छा क्लीन हो जाता है। और फ्रेंड्स, अब आप कभी भी एक्सपायर वाली जो पाउडर होती है उसे कभी भी मत फेंकिएगा। इस तरीके से आप गैस वगैरह को क्लीन करने के लिए उसे इस्तेमाल में ला सकते हैं। और दूसरा फ्रेंड्स, एक और चीज़ होता है, गैस वगैरह को अगर हम पाउडर वगैरह से क्लीन करते हैं ना तो उसके अगल बगल जो कीड़े वगैरह होते हैं ना, वो सब चीज़ें नहीं आती है गैस पे और गैस हमारा क्लीन रहता है, ठीक है। तो आप हमेशा इस टिप को ज़रूर अपनाइएगा और कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स आपको ये टिप्स एंड tricks कैसा लगा गैस स्टोव को साफ़ करने का। और बिना किसी झंझट के आप दो से तीन मिनट में अपने गैस को साफ़ कर सकते हो और एकदम नए जैसा बना सकते हो। तो ये टिप्स ज़रूर अपनाइएगा फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स, बढ़ते हैं हम अपनी अगली टिप की तरफ।
तो हमारा नेक्स्ट टिप है फ्रेंड्स भिंडी को लेकर। भिंडी का सीज़न है फ्रेंड्स, भिंडी सबको बहुत ज़्यादा पसंद आती है और अच्छी भी लगती है क्योंकि बहुत क्विक बन जाती है और बच्चों को, बड़ों को, सभी को बहुत पसंद आती है। तो फ्रेंड्स भिंडी को हमेशा बनाने से पहले दो तीन घंटे पहले आप धो के रख लेंगे ना तो वो बहुत अच्छा काम करता है बनने में, मतलब चिपचिपापन उसमें नहीं होता है। और फ्रेंड्स अगर आपको सुबह बनानी है तो आप रात में धो के स्ट्रेनर में रख दीजिए, दोपहर को बनानी है तो मॉर्निंग में रख दीजिए। और बाई चांस अगर आपको टाइम नहीं मिल रहा है, आपने नहीं किया, भूल गए, तो आप उसे एक से दो घंटा पहले आप उसे धो के स्ट्रेनर पे रख दीजिए, उसके बाद आप उसे फैला दीजिए, वो सूख जाएगा। ये स्टेप ज़रूरी रहता है फ्रेंड्स, नहीं तो जो हमारी भिंडी है ना कट करते समय बहुत ज़्यादा चिपचिपी हो जाती है। अब अब आती है फ्रेंड्स भिंडी को कट करने की बारी, तो वो टिप्स मैं आपको बताऊंगी अभी। उससे पहले आप ये देख लीजिए फ्रेंड्स, मैंने पंद्रह बीस दिन पहले आपसे शेयर किया था कि नींबू को कागज़ में रखकर इस तरीके से आप रखेंगे ना तो आपके नींबू फ्रेश रहेंगे। ये देखिए मेरे नींबू अभी तक फ्रेश हैं, है ना। अब हम इसको कट करेंगे और हमें इसका यूज़ है अभी भिंडियों को कट करने के लिए। तो फ्रेंड्स भिंडी को जब हम नाइफ़ से कट करते हैं तो बहुत सारा चिपचिपापन उसमें आ जाता है। तो उस चिपचिपेपन को दूर करने के लिए हमने क्या करना है फ्रेंड्स, नींबू को थोड़ा सा कट कर लेना है और ये जो हमारा होता है नाइफ़, इसमें हमको इसको रगड़ देना है। और रगड़ने से क्या होता है फ्रेंड्स, जब आप भिंडी को कट करोगे ना तो भिंडी में बहुत ज़्यादा चिपचिपापन या बहुत ज़्यादा लस्सापन नहीं रहेगा। अदरवाइज़ जब आप भिंडी काटोगे तो बहुत ज़्यादा उसमें चिपचिपापन रहता है, आपने देखा ही होगा। तो ये स्टेप आपको बीच बीच में करते रहना है जिससे जो हमारी नाइफ़ हो वो क्लियर रहे और भिंडी हमारी फटाफट से कट जाए, वरना नाइफ़ में ही भिंडी चिपक जाती है कट करते समय। तो ये टिप आपको कैसी लगी फ्रेंड्स ज़रूर बताइएगा और बहुत यूज़फुल टिप है भिंडी को लेकर, देखिएगा।
ज़रूर करिए, ठीक है।
उसके बाद फ्रेंड्स ये नींबू जो हमारा होता है ना, कट करने के बाद फ्रिज में रखेंगे तो सूख जाता है ना, मतलब इसका जो रस है ना वो सूख जाता है और ख़राब हो जाता है हमारा लेमन। ऐसे तो मैंने बताया आपको खड़ा रखने के लिए तो आप पेपर में रख लेंगे, बट अगर आधा कर लिया तो फिर क्या करना है हमको, तो उसके लिए हमको क्या करना है फ्रेंड्स, कोई भी एक मतलब एल्यूमिनियम फॉयल ले लीजिए और एल्यूमिनियम फॉयल लेने के बाद उसमें आप इसको लपेट लीजिए और लपेट के आप इसको फ्रिज में रख दीजिए। फिर आपको जब यूज़ करना हो आप उसको यूज़ करिए, ये आपका हमेशा ऐसे ही फ्रेश रहेगा, ठीक है। तो ये टिप भी आपके लिए बहुत यूज़फुल है फ्रेंड्स, क्योंकि हम लोग नींबू कभी भी पूरा कभी यूज़ नहीं करते हैं, सैलेड वगैरह में हाफ़ यूज़ करते हैं तो हाफ़ हमारा ख़राब हो जाता है। इस तरीके से आप रखेंगे ना तो आपका नींबू रस रहेगा और ख़राब भी नहीं होगा, है ना। तो ये टिप आपको कैसी लगी फ्रेंड्स मुझे ज़रूर बताइएगा। अब चलिए फ्रेंड्स बढ़ते हैं हम अपनी तीसरी टिप की तरफ। तो तीसरा टिप ये है फ्रेंड्स, जब भी हम प्याज वगैरह कट करते हैं ना तो क्या होता है, उसका जो तीखापन है ना वो आँखों में बहुत लगता है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, प्याज और लहसुन को ना पानी में डिप कर देना है और प्याज डिप रहेगा, लहसुन भी डिप रहेगा। इससे क्या होगा, लहसुन का जो छिलका है वो फूल जाएगा, छिलने में आसानी होगी और जो प्याज रहता है ना उसका जो तीखापन है वो निकल जाता है। तो आप एक बार अपना के देखिएगा, आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा, आपकी आँखों में भी नहीं लगेगा और प्याज का कड़वापन भी चला जाएगा और हमारा लहसुन भी छिल जाएगा और हमारा प्याज जो है ना वो भी अच्छे से छिला जाएगा। तो ये टिप तो बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है फ्रेंड्स आप लोग के लिए, तो इसे ज़रूर अपनाइएगा। प्याज वगैरह हम छिलते हैं ना तो हमारे नाखूनों में लग जाता है, तो उस समय हमें क्या करना है, नाखूनों को घिस लेना है और आलू को कट करके नाखूनों में घिस लेना है। इससे क्या होगा, जो नाखूनों में जो स्मेल आती है ना प्याज अदरक प्याज या लहसुन की, वो चली जाती है और हमारे हाथ अच्छे से क्लीन हो जाते हैं। उसके बाद आप पानी से पानी से वॉश कर लीजिए, आपके हाथ से कोई स्मेल नहीं आएगी, कोई जलन नहीं करेगी। ये टिप भी आपके लिए बहुत हेल्पफुल है फ्रेंड्स, इसे ज़रूर अपना के देखिएगा, मुझे बताइएगा आपको कैसा लगा, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स चलिए बढ़ते हैं हम अपने अगले टिप की तरफ। ये वाला हैक फ्रेंड्स आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स देखिए, हमारे घर सबके पास बहुत सारे स्लिंग बैग्स होते हैं या फिर छोटे मोटे बच्चों के बैग्स होते हैं, तो वो सब ना इधर उधर फैले रहते हैं, हमें मिल नहीं पाते। तो इसके लिए हमें क्या करना है फ्रेंड्स, एक ना कोई भी आप पिलो कवर ले लीजिए। हम सबके घरों में कोई ना कोई पुराना पिलो कवर ज़रूर होता है, ठीक है। तो आप पिलो कवर ले लीजिए और ये स्लिंग बैग्स हैं या कोई भी बैग्स हैं आपके, आप उनको इस तरीके से अंदर डाल दीजिए। कोई भी छोटे मोटे पर्स हैं आपके, जो भी बैग्स हैं आपके पास, सबको आप इस तरीके से डाल देंगे अंदर। ये देखिए, इस तरीके से आप डाल दीजिए फ्रेंड्स सारे बैग्स को और उसके बाद आप इसे इस तरीके से फोल्ड करके आप कहीं भी इसे रख दीजिए। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप रख लीजिए, फोल्ड कर लीजिए। देखिए एक बैग की तरह ये बन जाएगा और आप इसको फिर अलमीरा में जहाँ भी आप इसको रखना चाहें रख सकते हैं और ये फैला भी नहीं रहेगा। और जब भी आपको ज़रूरत पड़ेगा आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा, आप फटाक से अपना जो भी आपको निकालना है आप निकाल सकते हो। और दूसरी बात फ्रेंड्स, मानसून में ये ख़राब भी नहीं होंगे आपके जो पर्स हैं, नहीं तो ऐसे ना इधर उधर फैले रहते हैं और जब कहीं जाओ तो ढूंढने में बहुत दिक्कत होती है। तो इस तरीके से आप पुराने पिलो कवर्स का यूज़ कर सकते हो। तो ये टिप कैसा लगा फ्रेंड्स ज़रूर बताइएगा मुझे। तो फ्रेंड्स आपको मेरी सारी टिप्स एंड tricks कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना और, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much for watching. Bye bye and take care.